हेलो फ्रेंट्स मैं हुसन में प्रकाश और आप देख रहे हैं यूटूब चनल सरकारी जॉप न्यूज इस वीडियो में 7 अक्टूबर 2018 के इंपोर्टेंट कर इंटरफर्स हैं इसे देंदू इंटरेंट एक्सप्रेस सहित कई नीच पर और PIP रिपोर्ट्स के अनलेसिस से त्यार किया गया है आप इसका टीटेल नोट्स और वन लाइनर पीडियेफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं कोशन होगा RBI ने नियमों का उलंगन करने के मामले में करूर वैश्व बैंक के बाद अब किस बैंक पर पांच करूर रुपे का जुर्माना लगाया है इसका एंसर होगा फेडरल बैंक दिखिए जुर्माना बड़े कर्ज लेने वालों के बारे में रिपोर्ट करने में चुक में ग्रांकों को मुआपजा का भुकतान नहीं करने एटियम सम्मदिद शिकायतों को दूर करने में देरी और बहुत सारी खामियों की वज़ेस से लगाए गया है एक और बात बता दूँ कि कुछ वक्त पहले रिपाई ने दोखादरी पकरने और उसके बारे में रिपोर्ट करने में देरी को लेकर तीन बैंकों जैसे यूनियन बैंक ओफ इंडिया, बैंक ओफ इंडिया और बैंक ओफ महाराष्टर पर एक एक करूर रुपय का जुर्माना लगा था अगला कोशन है निरवाचा नायोग ने हाली में किन राज्जों के लिए विधानसवा चुनाओं की घोषणा की है ये कली घोषणा हुई है छे अक्टूबर को तो इसका एंसर होगा उप्रोक्त सभी जिसे चातिसगर, मधप्रदेश, मिजोरम, राजस्थान और तेलंगा ठीक है मुख चुनाओ आयोक्त है ओम प्रकाश रावत उन्होंने प्रेस कॉन्फेस में देश के पांच राज्जों में चुनाओं की घोषणा कर दिये अगले कई कोशन इसी से रिलेटेड है चुनाओं से रिलेटेड मधप्रदेश और मिजोरम में विधानसवा चुनाओ यानि मतदान कम होगा एंसर इसका 28 नॉवंबर को देगी यहाँ पर नोटिफिशन 2 नॉवंबर को जारी होगा नॉमिनेशन की आखरी तारीख 9 नॉवंबर है नॉमिनेशन के लिए इसकूटनी होगी 12 नॉवंबर को नॉमिनेशन वापसी की आखरी तारीख है 14 नॉवंब और मिजोरम में कुल सीठ 40 ठीक है तो यहां राज्यों के बारे में कुछ बता दूं कि मद्द प्रदेश की राजधानी भोपाल है राजपाल आनंदी बेन पटेल हैं मुख मंतरी शिवराज सिंग चोहान है वो बीजीपी से जुड़े हैं तो मद्द प्रदेश के विधान खवला वो कांग्रेस से है तो यहां कब खत्म हो रहा है विधान सभा का कारिकाल? तो 15 दिसंबर 2018 को सिओ अगला कोशन है राज्थान और तेलंगान में विधान सभा सवा चुनाओ यानि मतदान कब होगा इसका एंसर है 7 दिसंबर देखिए राज्थान तेलंगान दोनों क के लिए नोटिफिnet जारी होंगे बारह नॉँनेशन की आखिरी तारीक है उन इस नॉबर नॉमनेशन के लिए इस्कूटनी होगी बीज नॉबर को fulfil primeira हिए वापसी की आखिरी मुख मंत्री वह सुंधरा राजे हैं वो बीजेपी से जुड़ी हैं तो यहां कब खत्म हो रहा है विधान सभा का कारिकाल तो 20 जनवरी 2019 को दूसरी और तिलंगाना की राजधानी हैदराबाद है और यहां के राजपाल है ईसल नरसिंगा जबकि कारवाक मुख मत्री है के चंदरशेखर राओ वो तिलंगाना राष्ट समीति पार्टी के चीफ भी है तिकि वहां पर विधान सभा भंग हो चुकी है तिकि इसलिए इन चरन का होगा 12 नौमबर को और दूसरे चरन का 20 नौमबर को पहले चरन में नकसली प्रभावित इलागों में मतदान होगा वहां के लिए नोटिफिशन जारी होंगे 16 अक्टूबर को नौमिनेशन की आखरी तारीक है 23 अक्टूबर नौमिनेशन की स्कूटनी होगी 24 ओडिशन जोंगे 20 अक्टूबर को और वोटींग होगा 12 नौमबर को और चr丁सगतार में दूसरे चरन का जो मत्यतान होगा उसके लिए नोटिफिक्शन जारी होंगे 26 अक्टूबर को नौमिनेशन की आखरी तारीक है 2 नौमबर नौमिनेशन के लिए इसकूटनी होगी 3 नॉम्मर को, नॉमिनेशन वापसी की आखरी तारीक है 5 नॉम्मर, वोटे होगी 20 नॉम्मर को, नतीज आएंगे सारे राज्जों के एक साथ 11 दिसंबर को, चतिसगर में कुल 90 सीट है, ठीक है? तो चतिसगर की राजधानी है रायपूर, कुछ वक्त बाद चतिसगर की जो रा बहार पर है, मुखमंत्री है, रमन सिंग, वो बीजेपी से है, तो विधान सबा का कारकाल, चतिसगर में कब खात मोड़ा है? तो वह है 5 जनवरी 2019 को, ठीक है? तो यह सब था चुनावस रिलेटिड कोशन्स जो बहुत इन्पोर्टेंट थे, जो मैंने आपको बताए, अग एंसर है इसका एपल, देखिए एपल का जो मूल है वो एक ट्रिलियन डॉलर है, उसके बाद गूगल, एमेजन, माइक्रोसोफ्ट और कोका कोल है, सैमसंग चट्टे अस्थान पर और फेस्बुक नौवे अस्थान पर, अगला कोशन है, भारत ने स्पेन के लिए अपना र साइथूद निउक्त किया गया है, संजय वर्मा 1995 के IFS अधिकारी हैं, यानि भारतिये विदेश सेवा के, वो वरतमान में विदेश मत्राले में अतरिक्त सच्व के रूप में कारे रत हैं, तो स्पेन के बारे में बता दूँ, वहां की राजधानी है, मैड्रिड, मुद्र है यूरो, आधिकारी भाषा है स्पैनिश, और प्रधान मत्री हैं, वहां के पेड्रो संचेज, अगला कोशन है, केन सरकार ने किसे तीसरा उप राश्ट्रिय सुरक्षा सलाकार, यानि डिप्टी एने से निक्त किया है, तो इसका एंसर होगा, आर एन रवी, राश्ट्रि जो इस वक्त है, अजित धोवाल, उनकी टीम में अब तीन डिप्टी एने से हो गए है, रवी के अलावा, राजिंदर खन्ना और पंकच सर्न पहले से डिप्टी एने से है, तो आर एन रवी जो हैं, वो किलल कैडर से 1976 बैच की IPS अधिकारी राच चुके हैं, और इस वक्त नगा उग्रवादी संक्टन, National Socialist Council of Nagaland, यानी NSCNIM के साथ जारी जो वारता है, उसमें सरकार के तरफ से वारताकार भी हैं, तो दो जो अधर डिप्टी एने से हैं, उनके बारे में भी कुछ बता दू, तो राजिंदर खन्ना जो हैं, वो रौ के पुर्व प्रमुक हैं, Research and Analysis Wing के, और इसी साल उन्हें जन्वरी में उपर राष्टिय सुरक्षा सलाकार यानी डिप्टी एने से बनाये गया था, जबकि वरिष्ट राजनाईक पंकज सरन को इसी साल मई में उपर राष्टिय सुरक्षा सलाकार यानी डिप्टी एने से बनाये गया था, इससे पहले वो रूस में भारत के राजदूत रहे हैं देखे बताया जा रहा है कि आरेन रवी जो है वो भारत की आंतरिक सुरक्षा नीतियों को देखेंगे जबकि पंकच सरन बाहरी बिंदूओं पर ध्यान देंगे यानि जो अधर देशों के मुद्धे हैं इसके लावा राजिंदर खन्ना खास तोर से इंटिलिजेंस यानि खूफिया तंस को देखेंगे तो इस तरह से अजीर डुबाल जो हैं सरकार में पावर सेंटर के रूप में बन गया है अगला कोशन है राष्ट्रिय डॉल्फिन दिवस कब मनाया गया तो इसका एंसर होगा पांच अक्टूबर इ यानि डॉल्फिन रिसर्च सेंटर इसका एंसर है पटना तीकि बिहार में पटना विश्वित दैले में गंगा नदी के किनारे राष्ट्रिय डॉल्फिन अनुसंधान केंद की अस्थापना की जाएगी बिहार के उप मुख मंतरी सोशील कुमार मोधी ने राष्ट्रिय ड और भारत की लगभग आधी डॉल्फिन की जो जन संख्या है वो बिहार में है देश में डॉल्फिन की जो अनुमानित संख्या है वो लगभग तीन हजार है तो गंगटिक डॉल्फिन यानि गंगा नदी में जो रहने वाले डॉल्फिन है वो फिश्व की ताजे पानी की यो चार डॉल्फिन प्रजातियां है उनमें से एक है इसका वगयनिकों ने नाम दिया हुआ है पलाटा निष्टा गेंगटिक यहां एक और बात पता दू कि गेंगटिक रिवर डॉल्फिन जो है वो भारत का राष्ट्रिय जलिये पशु है यह बात आपको बिल्कुल ध्या गेंगटिक रिवर डॉल्फिन को भारतिये वनने जीव अधिनियम के तहत पहली अनुसुची में रखा गया है यह एक और इंपर्टेंट बात बता दू कि बिहार के भागल पुजले में विक्रम शिला गेंगटिक डॉल्फिन अभेरन इस्तित है यह देश का एक मात्र जो कोशन्स है वो इस तरह से बन सकते हैं जो आ सकते हैं तो बिहार की राजधानी है पटना आप सभी जानते ही है रजपाल है वहां के लाल जी टंडन मुख मंत्री है नेतिश कुमार वो जंतादल यू से आते हैं अगला कोशन है पुरुव बल्लेबाज कॉम्टन ने किरक पुरुव बल्लेबाज कॉम्टन उन्होंने इंगलेंड के लिए 16 टेस्ट खेले हैं अगला कोशन है किस मंत्राले को स्वक्षता ही सिवा पुरस्कारों के तैत स्वक्षता पक्वारा में इसके योगदान के लिए सर्व स्रेष्ट विभाग का नाम दिया गया था अभी 2018 म तो एंसर होगा रेल मंत्राले अगला कोशन है इंटरपोल चीफ कौन है जो हाली में चीनी आतरा के दोरान लापता हो गए और अब जो खबरें आ रही है उसमें की पूछताच के लिए उन्हें चीन द्वारा हिरासत में लिया गया है ये कहा जा रहा है ये कथित है अभी कन प्रेसिडन्ट तो एंटरपोल का जो मुख्याले है वो फ्रांस के लियों में इसित है इंटरपोल का जो मुख्य काम है वो विभिजन देशों की जो पुलिस बल है उसके सहयोग से दुनिया भर के बड़े मामलों की जाच में मदद करना है अगला कोशन है सहयोगत निशास्त्री करण सम्मिलन के लिए भारत का आस्थाई प्रतिनिधी किसे निप्ट किया गया है। निशास्त्री करण के लिए समझोते पर वारत किया थी है। तो इसकी अस्थापन हुई थी 1984 में और इसका मुख्याले है सूर्जय लेंड के जेनेवा में। वर्तमान में 65 देश इसके सदस्य है। तो इसकी अस्थापन हुई थी 1961 में CEO है नंदिनी सुकुमार मुख्याले है इसका लंदन में। अगला कोशन है पहले ही टेस्ट यानि डेबू टेस्ट में शतक लगाने वाले सबसे युवा भारतिय भल्लेवाज कौन है। तो इसका एंसर होगा प्रिथवी शौव। ठीक अगला कोशन है मिथनौल इंधन के कुकिंग श्टॉफ की पहली उपभोक्ता कौन बनी है। इसका एंसर होगा रितु बोर्दो लोई ठीक है आसम की रहने वाली हैं और दो अक्टूबर को उन्होंने इतिहास रहती है वो मिथनौल इंधन का कुकिंग श्टॉफ के पर्थ टू लीटर के कनेस्थर वित्रित किये गए ये पैलेट प्रोजेक्टर रलाया जा रहा है मिथनौल इंधन के इस्तमाल को लेकर तो इथनौल इंधन तो आपने सुना था हमने भी सुना था मिथनौल इंधन क्या है तो मिथनौल इंधन जो है वो सिंगल करबन कंपाउंड ह जो भारत में एक बहतरीन विकल्प इंधन हो सकता है ये काफी कुशल इंधन है जिसे गैसुलीन और डीजल के साथ मिशन करके त्यार किया जा सकता है ये कम नाइट्रोजन ओकसाइड पी-म उत्रजित करता है और सलफर डायोकसाइड तो बिलकुल उत्रजित नहीं करता है इस से डाई मिथाल इथर में बदला जा सकता है जो कि स्वक्ष डीजल का विकल्प है तो असम की केपिटल है दिसपुर राजपाल है वहां के जगदीश मुखी मुख मंत्री है सरबानन सोनेवाल वो बीजेपी से है अगला कुशन है इंटरनेशनल एड़टाइजिंग एसोश स्वामी हंसा समू के अध्यक्ष है और 4 अक्टूबर 2018 को ने पदभार ग्रहन किया है असी वर्ष के हैं वो अगला कुशन है ली म्यूंग बाग को हाली में 15 साल की जिल की सजा हुई है वो किस देश के पुरुराश्ट पती है एंसर हो इसका दक्षिन कोडिया अगला कुश रोमन समराजी का भुशन नाम से प्रख्यात प्राचीन शहर सबराथा को युनेसको ने संकट ग्रस्त घोशित किया है यह प्राचीन शहर किस देश में स्थित है इसका इंसर होगा लीबिया तो दोस्तों यह था 7 अक्टूबर 2018 का इंपोर्टेंट करेंटर अपने दोस्तो अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करते हैं पहले बार यूटूब चैनल सरकार जॉब नीज देख रहे हैं तो जरू सब्सक्राइब करें और यह बिल आइकन है इससे जरू दुबाएं और हाँ आप इसका नोट्स और PDF वीडियो के डिस्क्रिप्श से डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद